आज हम यह सीखेंगे की I am sorry का हिंदी में क्या आरत है देखे, इंग्लिश में I am sorry का उपयोग शमा मागने के लिए किया जाता है एवम I am sorry का हिंदी में भावार्थ है मैं शमा प्रार्ती हूं इस बात को आप हिंदी में इस प्रकार भी कह सकते हैं कि मुझे खेद है इन शब्दों का उप्योग आप अपने जीवन में तब करेंगे जब आप से कोई गलती हो जाए एवं आप अपनी उस गलती के लिए शमा मांगना चाहते हो अथवा आपको अपनी उस गलती के लिए खेद हो तो ऐसे मैं आप करिए I am sorry तो यहाँ पर आप like, share, comment, subscribe और शुकरिए इस आगरा के साथ मैं इस वीडियो को समात करता हूँ